नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अटा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिया हमें आलसो वैरिफाइड एडुकेटर अनकैडमी, तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमन्त में सरा दाउनलोड कीजे और उहां पे आप मुझे फॉलो कीजे, देखिये आज 10 तारिक है और ये लेसन नमबर 3 है, टिक आप दे का मैत का क्वेस्टन हम कर रहे हैं, तो अगर आपको ये चैनल पसंद आ रहा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक जरूर है, कॉमेंट और सेयर जरूर करें, साथ में हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जरूर जोइन किजेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिक्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, चले क्वेस्टन देखते हैं, हमारा क्वेस्टन है कि माल गाड़ी और सवारी गाड़ी की चालो क अनुपाद कितना है, साथ समन्दे नौ है, सवारी गाड़ी साथ सेकंड में माल गाड़ी को पार कर लेती है, जबकि सवारी गाड़ी का एक यातरी ये देखता है कि उसने माल गाड़ी को 35 सेकंड में पार किया है, तो माल गाड़ी और सवारी गाड़ी की लंबाई का जो भी यात्री होगा उसके द्वरा लिया गया समय फिर रेशियो लगाएंगे दोनों द्वरा परस पर एक दूसरे को पार करने में लगा समय इसमें से हम घटा देंगे माइनस करेंगे सवारी गाड़ी के यात्री द्वरा माल गाड़ी को पार करने में लिया गया समय अब द कि एक यात्री ये देखता है कि उसने माल गाड़ी को 35 सेकंड में पार किया तो यात्री द्वारा लिया गया समय कितना है 35 सेकंड रेशियो दोनों द्वारा परस पर एक दूसरे को पार करने में लिया गया समय यहां देखिए उपर के लाइन में माल गाड़ी और सवारी गाड़ी के चालो कनपात यह है सवारी गाड़ी 60 सेकंड में माल गाड़ी को पार कर लेती है तो दोनों दारा परस पर एक दूसरे को पार करने में लगा समय कितना है साट सेकंड माइनस सवारी गाड़ी के यात्री दोरा माल गाड़ी को पार करने में लिया गया समय अब यह देखे सवारी गाड़ी का यात्री जो है माल गाड़ी को पार करने में कितरा समय लेता है 35 सेकंड तो इसको माइनस कर दीजे तो जब इसको आप माइनस करेंगे तो 35 ratio कितना हो जाएगा 25 आ जाएगा अब इसको आप कार्ड देंगे तो 5 सते 35 और 25 तो जो हमारा answer होगा answer क्या होगा 7 ratio 5 कितना simple सवाल था basic concept से लगाते तो आपको बहुत जादा time लग जाता है तो आप यह formula जो है याद कर लिजे 2 मिनट का है आपको एकदम 2-3 बार इस वीडियो को देखेंगे आपको खुदी याद हो जाएगा तो वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर कीजएगा मिलते हैं एक नए lesson में Thank you everyone